रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को देवउठनी एकादशी कहती हैं। इसे देवोत्थान एकादशी के नाम से भी जानते हैं। कहते हैं कि इस दिन चार महीने की निद्रा के बाद भगवान विष्णु जागते हैं और सृष्टि का संचालन करते हैं। एकादशी व्रत का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। और दोस्तों, इस साल देवउठनी एकादशी 14 नवंबर को है। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि देवउठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु की विधि विधान के साथ पूजा की जाती है। कहते हैं कि इस दिन से शुभ व मांगलिक कार्यों की शुरुआत हो जाती है। मान्यता है कि एकादशी व्रत रखने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा भी प्राप्त होती है। भगवान श्री हरि की कृपा से भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण होती है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शास्त्रों में खासकर इस एकादशी के दिन चावल खाने को वर्जित माना गया है। जी हाँ दोस्तों, मान्यता है कि एकादशी के दिन चावल खाने से इंसान रेंगने वाली जीव की योनि में जन्म लेता है। इसलिए दोस्तों, इस दिन भूलकर भी चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। और दोस्तों, इसके साथ ही साथ एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने के साथ ही खान पान, व्यवहार और सात्विकता का पालन भी करना चाहिए। कहा जाता है एकादशी के दिन पति पत्नी को ब्रह्मचर्य का पालन भी करना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों, मान्यता है कि इस एकादशी का लाभ पाने के लिए व्यक्ति को इस दिन कठोर शब्दों का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही लड़ाई झगड़े से भी बचना चाहिए। इस दिन सुबह जल्दी उठना शुभ माना जाता है और शाम के समय इस दिन बिल्कुल भी नहीं सोना चाहिए। इस दिन दान करना भी उत्तम माना गया है। इस दिन यदि संभव हो तो गंगा स्नान भी करना चाहिए। विवाह संबंधी बाधाओं को दूर करने के लिए इस दिन केसर, केला या फिर हल्दी का दान अवश्य करना चाहिए। एकादशी का उपवास रखने से धन, मान सम्मान और संतान सुख के साथ मनोवांछित फल की प्राप्ति होने की मान्यता है। कहा जाता है कि इस एकादशी का व्रत रखने से पूर्वजों को मोक्ष की प्राप्ति भी होती है। और दोस्तों, सबसे खास बात यह है कि इस दिन तुलसी विवाह भी मनाया जाएगा। जी हाँ, बता दें कि इस दिन माता तुलसी और भगवान विष्णु के।
विवाह का विधान है। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को तुलसी विवाह किया जाता है और इस दिन भगवान विष्णु चार महीने की योग निद्रा के बाद जागृत होते हैं। बता दें कि ऐसा कहा जाता है कि तुलसी विवाह करने से कन्यादान के समान पुण्य की प्राप्ति होती है। इसीलिए अगर किसी ने कन्यादान न किया हो तो उसे जीवन में एक बार तुलसी विवाह करके कन्यादान कन्यादान का पुण्य अवश्य प्राप्त करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार तुलसी विवाह विधि विधान से संपन्न कराने वाले भक्तों को अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है और भगवान विष्णु की कृपा से उनकी सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण होती है। साथ ही साथ इनके वैवाहिक जीवन में आ रही बाधाओं से भी इन्हें मुक्ति मिलने की भी मान्यता है। दोस्तों, देवउठनी एकादशी, तुलसी विवाह का शुभ संयोग और साथ ही साथ भगवान विष्णु का चार महीने के बाद योग निद्रा से जागना, यह तीनों ही संयोग एक बड़ा महासंयोग बना रही है, जिसकी वजह से ऐसी कुछ विशेष राशियां हैं जिनकी इस दिन से किस्मत पूरी तरह से बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वाले लोगों के ऊपर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी अपनी विशेष कृपा दृष्टि डालने वाली हैं, जिससे कि इनके जीवन में अब इन्हें बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। तो आखिर ये राशियां कौन सी हैं, इन्हें क्या लाभ देखने को मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों बता दें कि सबसे पहली राशि है सिंह राशि। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहला नाम सिंह राशि वालों का आता है। बता दें कि इनका आने वाला समय अब काफ़ी बेहतरीन होगा, यानी आने वाले समय में इन्हें काफ़ी लाभ होगा। इसके साथ ही आप पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की भी पूरी कृपा बनी हुई है। जहां एक तरफ आपको हर काम में सफलता मिलेगी तो वहीं दूसरी तरफ आपको व्यापार में भी खूब लाभ होगा। इसके अलावा जो लोग छात्र हैं उन्हें पढ़ाई में सफलता ज़रूर मिलेगी। दोस्तों, अगली राशि है कन्या राशि। इसके बाद हम कन्या राशि वालों की बात करते हैं। बता दें कि आने वाले समय में इनके जीवन में कई अच्छे परिवर्तन होंगे। जी हाँ, जहां एक तरफ आपको परिवार का पूरा साथ मिलेगा, वहीं दूसरी तरफ आपकी आर्थिक स्थिति आर्थिक स्थिति भी बेहद मजबूत होगी। इसके साथ ही आपके जीवन के सभी दुख अब दूर होने वाले हैं और खुशियां आने वाली हैं। गौरतलब है कि भगवान विष्णु की पूजा करने से आपको बहुत सा लाभ होगा।
दोस्तों, अगली राशि है तुला राशि। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद हम तुला राशि वालों की बात करते हैं। गौरतलब है कि आपके जीवन में आर्थिक रूप से कई सारे अच्छे बदलाव अब होंगे। जी हाँ, आपको व्यापार में काफ़ी लाभ होने के योग बन रहे हैं। जहां एक तरफ आप समाज में अपनी एक अलग पहचान बनाने में कामयाब होंगे, तो वहीं दूसरी तरफ आपको धन की भी प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगली राशि है मेष राशि। जी हाँ, बात करते हैं अब मेष राशि वालों की। बता दें कि इनका आने वाला समय काफ़ी शुभ होने वाला है। आपकी राशि के ग्रहों के अनुसार आपको बहुत ज़्यादा लाभ होने वाला है। गौरतलब है कि आपको अचानक से धन की प्राप्ति होगी और जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें तरक्की मिलेगी। एक तरफ आपके जीवन की परेशानी का अंत होगा तो दूसरी तरफ आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। बात करते हैं दोस्तों अब मीन राशि वालों की। जी हाँ, बता दें कि इनका आने वाला समय अब काफ़ी अच्छा होगा और इन्हें अपने माता-पिता का भी काफ़ी सहयोग मिलेगा। बता दें कि आपको न केवल हर काम में सफलता मिलेगी बल्कि आपकी आर्थिक स्थिति भी बदल जाएगी, यानी आपको अचानक धन की प्राप्ति भी होगी। दोस्तों, अगली राशि है कुंभ राशि। बता दें कि माता लक्ष्मी के दया दृष्टि से अब आपके घर में धन का भंडार हमेशा भरा रहेगा और आप धन के मामले में हमेशा लकी साबित होंगे। आपको शासन सत्ता तथा सरकारी अधिकारियों का भरपूर सहयोग मिलने वाला है। आपकी मुलाकात जल्द ही कोई ऐसे अधिकारी से होने वाली है जिससे आपका सरकारी कार्य जल्द ही पूरा हो जाएगा। निरंतर और लगातार प्रयास करते रहने पर सफलता आपके कदम चूमेगी। आपके ग्रहों की दिशा बेहद अच्छी और लकी दिखाई दे रही है। दोस्ती में किसी भी व्यक्ति के साथ झगड़ा करना आपके लिए इस दौरान उचित नहीं रहेगा। प्यार के मामले में आप तरक्की हासिल करते हुए आगे बढ़ते नजर आएंगे। जल्द ही आपको कोई बड़ा रोजगार मिलने वाला है जिसके मिलते ही आप अपने जीवन को सफल बना सकती हैं। घर परिवार में आपको माता-पिता का सहयोग सबसे ज़्यादा मिलेगा। आप जितना माता-पिता का आदर करेंगे उतनी ही तेज़ी से प्रगति करते हुए आप आगे बढ़ेंगे। कठिन परिश्रम करने वाले लोग जल्द ही बड़ी सफलता को हासिल कर सकते हैं। दोस्तों की तरफ से आपको कहीं घूमने जाने का निमंत्रण मिल सकता है। अगर आप कहीं जाना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।